सबुसकार जयहंती कैसे हो बचापाटी इस तरह से आपने डिफरेंसीएशन की क्लास पूरी की है उसी तरह से यह ट्रियगनुमेटरी कि फीलाज को कूरी खूरें किसे बिलकुल भी अच्छी तरह से पढ़ना हो यह पढ़ने जो भी बच्चे लेंगे इसलिए आप इन्हें ध्यान दे और बारेकी से एक एक जीश समझें जैसा कि पिछले वीडियो में हमने बताया था और इस वीडियो में उससे भी आगे बताएंगे यहीं पर हम आपको पिछले वीडियो में छोड़ चले थे अब और आगे जस्ट अभी बताऊंगा यहां पर कि किनेश यही है कि अब उटा कर दो इसको पूर्ट पतला हो गया यह यहां तक अगर आप आगे भी हमारा आपका साथ रहेगा है कि अच्छे तरह से पिछले क्लास को रिवाइज करके आईए और मचाऊट इसी एंगल में हम दू एंगल अभी और जोड़ रहे हैं कौन सा कौन सा 57 सौरी 53 डिग्री और 37 कौन कौन सा जरा ध्यान दीजिएगा यहां पर जब फिजिक्स पढ़िएगा तो वह इसमें बेहत यूज़ होगा बेहत मतलब बहुत बहुत एक नूट करके लिखेगा नूट अ कि आइन कि ती सेवें डिग्री क्या होगा कि कि पॉस पॉस्ट ती सेवें डिग्री क्या होगा और साइन अगर यहां फिरी लिख देते हैं यहां फोर लिख देते और यहां प्रॉम प्रिवियस क्लास वी नो अपोजी टु दे लार्जेस साइड आर लार्जेस डिगरी अब अच्छा और यह और यह एक अबजर्वेशन के तुरू यह देखा गया है जो बचा हुआ या तो 53 डिगरी होगा नहीं तो 37 अब आपको जोईस करना है कौन सा एंगल कहां प डिगरी और आप शुक्त सामने वाला एंगल बढ़ा होगा यानि यहां पर कितना होगा फिक रिवडी और और थिटी क्या होता का फर्मूला बेस इसके लिए क्या है और बताइए और बताइए और बताइए और बताइए और बताइए अब तो कम से कम मुश्कुरा देजिए तो यहां पर हम लिख ले कितना लिख दे कितना लिख सकते हैं बिल्कुल लिख सकते हैं कि गलती हो जाएए और देख लिए तो यहां पर पित्री करने यहां अभी कुछ नहीं बिग्राइए परस्टेफिन कर ले गलती तो होती नहीं थी उच्व को हुद प्रस्राइब यह जम कि आपख सकते ही कैँठे आप मुद्फे यहां इस यदिसिड़ को यहां Folies नौन लिए कितना अगर आपको याद यही अगर आपको भैलो इस टेवल में लिख देते हैं तब बोलते याद करने के लिए तो थोड़ा परेशानी था ठाकी नहीं था तो आप क्या किजिए आप एक इन जेनरल अबजर्वेशन एक और ज सब्सक्राइब करेश का साइड का देशियो ती कि इसके आपॉजिट में सब्सक्राइब के नहीं होना हाँ यहाँ तक कोई पर्चानी नहीं नहीं होना चाहिए जिस तरह से आप पुछोगे यह कहां होगा जैसे जैसे वरक डन क्या होता है यहां तो हमें यह टेवल खेल कर जाएगे बट आपको तो खेल होना नहीं है आपको क्या होना है पास होना है पास तो ऐसे हुई है नहीं इसके लिए आपको पढ़ना परेगा और पढ़ तो आप रहे ही है ना जिस तरह से पढ़ रहे हैं उस तरह से तरह नहीं हो पाएगा नहीं और मैंद करिए ना इसमें आपको याद नहीं बर्कि एक बेसिक आपको काम देगा और इस प्रूपर्टी में एक और बात इन्हेंस कर लिए और एक बात और इन्हेंस मैं करवा देता हूं अगल इसका टैन रहे और इसका एट रहे और यह सिक्स रहे तो कहीं न कहीं यह भी थी थी फॉर फायव का है अगर टूएंटी रहे अगर शिक्स्टीन रहे और यह तुएल और बता देता हूं और बता या फुट्टी रहे यह सब को अगर कैंसील भी क्राइएगा तो वह थी इस टूफ्वोर्षू उफाइव में ही आ जा कि नहीं बुलिएगा हमसे नाराज है कि यहां सब्सक्राइब का रेशियो होगा एक एंगल 37 डिग्री दूसरा 53 डिग्री और यह तो 90 है इस तरह से आप अब्जर्वेशन करके खुद से भी लेख सकते हैं यह तो बात यहां तकी बात रही से अगर आप देखिएगा एक यहां से बच्चा यह सोचने लगता है तो बिल्कुल गलत तो सही क्या है सही यह चीजाए हो ध्यान दिजेगा जराई धर ध्यान देजेगा साइन ठीटा कॉस ठीटा का ग्राफ एक जनरल ग्राफ दे देते हैं और अलाकि इसी हम इतनी बार mathematics और physics में पढ़ेंगे कि आपको याद हो याद हो ही जाएगा सही सुना आपने आपको याद हो जाएगा जिसके लिए आपको परशानी होने का जरूत नहीं है इन ठीटा का मैक्सिमम मांन मैक्सिमम वैलो वन और मिनिममम मैंनस वर बाद समझ में आ रहा है क्या इसको गर आफ इसी के बीच में ऐसे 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 करेगा तरह करेगा को बनाएं चाहिए यह यहां पे कितना ढें यह कितना यह कितना यह कितना है यह कि तरह से यह तरह का ग्राफ अगर आपको थोड़ा द्यान में नहीं आप कोसी करें कुछ नहीं करना है कुछ नहीं करना जराशा इधर द्यान देना है यह एक लकीर और यह यहां तो कोई परिषानी नहीं होना चाहिए और यह इसे करना है को आप यह वन को कभी क्रॉस नहीं करेगा यह को कभी क्रॉस में ठीटा और साइन थीटा का मैक्सिमुम मान्थ मैक्सिमुम देखिया साइन थीटा का मैक्सिमुम मान्थ हिंदी सब्सक्राइब साइन ठीटा का मैक्सीमम निकालना होगा मैक्सीमम इनर्जी निकालना होगा मैक्सीमम निकालना होगा उस समय में ये सब लग करेगा अगर अच्छे से आगे की कैल्कुलेशन आप कर सकते हैं आप और वच्चा से दो तीन श्टिप आप आगे हो सकते हैं ऐकि नहीं यहां तक तो सही है यहां तक तो सही है लेकिन minimum value क्या होगा minimum value minus 1 होगा minimum value minus 1 होगा उसी तरह से हम यहां लिख देते हैं साइन ठीटा का minimum value मतलब कम से कम value क्या होगा कम से कम value जीरो बोल दे क्या बिलकुल नहीं बिलकुल नहीं क्या यहीं पर value खतम हो जाता है नहीं आपको यहां से तो दिख यहां होगा सी यह वला कितना साइन ठीटा का सी तरह यह को सी थीटा का minimum देखी तो यहां पर माइनस भगाने की जरूत नहीं सी कितना हो गया माइनस-1 हम लोग जीरो पर यह गलत बात है किस चीद को हम तो एक ही जैसा दिखता है अजरा ध्यान से देखिए अपने आँखों से देखने की कोशिस कीए यह क्या है जी ऊ Sugな यहाँ प辜ी डिकिन तीटा में लेकिन अगर हैби किसका स्थीटा का अगर और इसमें आप अगर को देखते हैं तो कितना हो रहा है तो इस दो अंतर मालूम चल गया अब आपके अंतरात्मा से कुश्चन आ रहा होगा आपका सब्सक्राइब करते हैं अगे बढ़ते हैं और आगे सारी बाते करते हैं बिल्कुल भी इधर उधर मत जाईए कि आपके बीना तो अध्रूरा है पलपल का सपना हसीना और जाना वापस तु आना करोना तुमको किधर रहा जाना तुमको और कहीं नहीं आजा फिर परोची के घर में नहीं आना इधर भी नहीं आना फिर किधर जाना अधिये तो बात यह रही ना अब जो बात बताएंगे अब जो बात वो लाक तके की बात कि लाक तके की बिल्कुल सही सुना बिल्कुल सही सुना एक ऐसे करके कि लेगी नहीं रहा कैसे किया जाए बटाइए लिए तो निमेशन कर ले जाएंड इंसर्ट में वर पेसंट में इस ति मैं क्या आए कि लिए लेना हो जाते है या देख लेते हैं बना बना मिल जाए तब बीना मेहनत का काम खोज रहे हो क्या सब्सक्राइब बिल्कुल बात नहीं है यहां इस तरह साथ तेरा हमारा रहे करें इसमें क्या है यह फर्स्क्वाड्रेंट आप लोग जानते हीं है आप मन मन सुच यहोगा इस में नए आप यह बटाई आप इसकूल के बाद कहां जातें कोई लोग कोचिंग भी जाते हैं कोई लोग कहीं और जाते हैं लेकिन पीछे पीछे तो जाते हैं आफ्टर एस्कूल टु कुचिंग यह आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट है यह सीकैन क्वाड्रेंट है यह फोर्थ फोर्थ क्वाड्रेंट है इतना तक कोई पडशानी नहीं होना चाहिए यह जीरो डिग्री माल लिजिए है इसको 90 degree तो 70 निया तो है इतना तो 90-90 इस तरह से यह 0 के साथ किस्टी ना रहे हां की ना बताईए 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 नहीं बताईएगा बता दीजिए मुस्कुरा दीजिए हस दीजिए आप तो हसना ही भूल गए इसमें क्या जो भी रहागा साइन और सारा का सारा पोजेटिव और पोजेटिव इसमें कि और और को से आइन और को से आइन और और काहे लिए इसमें साइन और ऑचल पोजेटिव मैं जिसमें कि गती से दीजिए घ्यान देजिये अगर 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 जीरूसे के बीच में पूछे आप इतना नहीं पता आप कल तक बता सकते थे या नहीं लेकिन आज और आज के बाद आप बिल्कुल बता सकते हैं हमेशा है और उका तो पता नहीं बट साइनर कॉस्क वाइज पूजेटीव यह दोनों पुजेटीव होता है और बाद माकी यह नहीं बोलीएगा तो पता नहीं मालूम क्या चलेगा पता लेकि हम पता गलत नहीं पुरा देर के लिए अपना नहीं आप समझ रहे हैं हम क्या बताना चाह रहे हैं बस हो गया ते रहा क्या देखते हो दिल में उतर कर देखो नहीं और सब इसमें अगर कुछ ले स्कॉस से जांपल से आपको अभी आप से लेंगा यहां देखे कुछ भैलो लीखेंगे कि इस साइन कि तू सेवेंटीफाइर तू सेवेंटीफाइर वन थर्टीफाइर शुड़ा तू सेवेंटीफाइर तू सेवेंटीफाइर और बताइए प्रभु बताइए लेंट बहार निकालिए को सेख इक इक स्टी डिग्री ते टिटी डिग्री और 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 निकाल रिग्री प्रटीफाइर तो बता सकते हैं इसका फ्रकू यान बाइट्टू होगा इसका व्लू संस्क्राइट के लिए नहीं बैठें हैं मैं कुछ आपसे और सुनना चाहता हूं मैं आपसे कुछ और बुलवाना चाहता हूं हमारा साथ दीजिए यह क्या जीरो और नैंटी यह भी जो भी एंगल है यहां पर जो भी एंगल है वो सारे डिग्री में है और सारे जीरो जीरो से नैंटी के बीच में है और जीरो के नैं कैसे याद कर सकते हैं यहां देखिए आफ्टर यह हुआ स्कूल कोचिंग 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 आपको स्कूल से का कॉंप्लिमेंटरी टी से टैन का पॉट इस तरह से याद हो जाएगा तब आप बता जीजे जीरो से हैं हं लिएक है हम तो यह पूछ रहे हैं हम इतना बता या बताइए यह पोजेटिव होगा या नीगेटिव आपने बोल दिया हाँ पोजिटीव होगा तहां खुश वाप खुश दुसरे पेस्पे आईए दूसरे पेस्पे आए और बताएं और वन फिफ्टी डिगरी और बताएं और लॉन फिफ्टी डिगरी देख 150 देख नहीं कहीं आपको यह अबजर्ब करना है यह सारे की सारे कितना 90 से 180 के बीच में है आपके माइन में तुरंत आना चाहिए इसका मतलब साइन और कॉसिक को छोड़ करके सब नीगेटिव होगा कहने का मतलब यह हुआ और कॉसिक पोजेटिव है बादवा की सब मुहमाया है अधयाद देजेए यहां धेएं यह क्या होगी है यह पोजेटिव में होगा और यह निगेटिम में लेकिन यह निगेटिम है आप बिलकुल मच सरमाईं आप बिलकुल मत सरमाई है अगर नहींtechn法 में आ रहा है सब्सक्राइब आप हमसे टिलीग्राम ग्रूप में भी जुख सकते हैं आप हमें वहां भी कोस्टन्स पुछ सकते हैं आपकी हर संबब डाउट के लिए की जाएगी आप आईए तो सही एक बार पुछिए तो सही आप बिल्कुल मत घबराईए आपको एक्जेक्ट भैलू भ सब्सक्राइब अंतना तो समझ में आ गया कुन सा वैलू पॉजिटीव इस ब्रू नेगेटीव रहेगा एक बात और बता ही दिजिए एक बात और बता ही दिजिए यहां देखिए साइन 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 दोसर दस डिग्री कोस सब्सक्राइब कोस इतना 350 डिग्री इसमें बताए तो कौन सा पॉजिटिव होगा कौन सा नेगेटिव होगा तैन दोसर डिग्री आपको सिर्फ यह बताना है पोजिटिव होगा कि निगेटिव होगा आप बिल्कुल मत घबराईए कि इसका एक्जेक्ट वहलू क्या होगा इसका एक्जेक्ट बहलू बताने के लिए हम है जो यूज में होगा जिससे आपका इलेवन बन जाएगा उतना तक तो हम बता ही सकते हैं किस तरह से आप देखे को याद दिलाते रहें कि पास कर लें हैं नहीं भी पास की तब कर रिजल्ट मालने जी सब्सक्ट गया है जहां तक देखें अब आपको बताना है कुन सा पोजेटिव होगा यह यह कुन सा नीगेटिव होगा यह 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 210 कहांप होगा अब 210 कोना में कर लीजिए यह 0 यह 90 यह 180 यह 270 अब आप ही बताईए 210 कहां होगा 210 तो इसमें होगा इसमें क्या होता है अब भी प्रोब्लम हो रहा है तो आपको प्रोब्लम ही प्रोब्लम होना चाहिए अब नहीं यह 10 तो हंडेड कहां पर होगा इसमें होगा इसमें होगा तो यह पोजेटिव होगा है मतलब यहां पर होगा मतलब नीगेति वोगा आपको समझ में आंगे हम यह उमीद मान के चले हम तीन चार लिखेंगे उसमें आपको बताना है कौन सा पोजेटीव कौन सा नीगेटिव ना कि या परिशान हो गये परिशान होना है मेरे साथ बने रहे कि तुस्मझ ले कुन सा पुजिटिव रहेगा या निगिटिव रहेगा लेकिन यह यूपिएस है असानी से समझने नहीं है वसीतर है का मैं वन ट्वेंटे कॉस कॉस कि अब आपको इतना बना बताना है पोजिटिव होगा कि निगेटिव पोजिटिव होन बता है कि यह पोजिटिव सब बचा क्या से मतलब यहीं पर ना था कर कर आधी तही ना था कोजिटिव बताईए बताईए दूसब पच्ची से कैसे होगा यह 0 हो गया यह 270 हो गया मतलब मतलब आफ्टर स्कूल तू पूचिंग टी से टैन ती से यह मतलब यह थिरी हो नहीं यहां यहाएगा मतलब निगेटिव पर आदीजिये किस तेना राज्यां प्रभू हम से नराज है हम से अंगा यह क्या हो जागी यह निगेटिव पूजिटिव का कॉंसेट्स सीख लिए हैं मतलब आप आधा डिस्टेंस कभर कर लिए हैं आधा डिस्टेंस कभर कर लिए हैं को कि कि यहां तक सही है नेक्स नेक्स स्टेप क्या है तब बताएंगे भी च्टेप कुंसा श्टेप टू है यह कौन सा में यह द्यां पर यह क्या है यह क्या है कि नाइम टी यह क्या है लुट से दिखेंगा जी रो इसी को आई लिखते हैं और इसी को सिरी पड़ेटे निरी पाई अब जहां मिद्स और कोई को एंगल नेस्ट बता रहे हैं वह लिख को सबसक्राइब कोई इस में से घटएगा एफ जोड़े गाए जुर हमें शीज राओ तो वही इस चीज़ है जो नहीं सब्सक्राइब है यह देखिए तो यह खुद्या और्ड मल्टीपल पाई अगर एंगल में अगर एंगल में ओ आ एंग, प्लस मैं उडिया हम अगर टाम है यहा है, ऌ हम प्लस मैंनं प्लसी मैंनस यडड़ के यह उड़ फ murँ भर ओ म कि रेस्ट्रियो में कोई कोई परिवर्तन मतलब वह हीरत्या परिवर्तन कोई चैन्ज नहीं होगा चैन्ज यहां लेगे लेगे नहीं कोई चैन्ज नहीं होगा कोई और और अगर रूल नम्मर टू रूल मर टू अगर अंगल में टू एन पाइप प्लस टू आन पाइप प्लस वन माइनस की ता रहे हैं कि अब प्रिगनोमेट्री यह समझने में वर्सो वर्सो भी जाता है लेकिन आपको सबसे जो असान है सबसे एजी कॉंसेट है जब को हरे एक सिचुएशन में काम आए वह आपको बताया जाए कि अग्युक्त प्रिगनोमेट्रीकल रेशियो चैंज हुटा वह कैसे होता है वह कैसे होता है किसी को बोलते हैं और मल्टीपल यह सब परिए कोई नहीं इसका कोई नहीं इसका कोई आपको इसको बोलते हैं पर युझा कैसी एंदू हमें भी बतलाएं आप बताने के लिए हम तो बैठे होए मैं इस आसके हैं मैं कॉंप्लिमेंट्री समझते कॉंप्लिमेंट्री तब हो जाएगा पॉस में और और को सब्सक्राइब है तैंट हो जाएगा कॉट मैं है एक तरफ से हो जाएगा और यह हो जाएगा यहां तक मालूम चल गया है यह होगा चैन्ज कब होगा कब नहीं होगा वह बात समझ में लिए अगर यहां से मिटा दीजे लिखने वक्त मेरी क्या कर लिक टुवन प्लस वन पाय वाट यहां तो आप लोग सही कर लिजेगा इतना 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 है जो दो फूटा मूटा है जो लिखने वक्त हो जाता है आपको ध्यान देना और मानुचला कब चैंज होता है और नहीं होता है अब चैंज होता है नहीं होता है कि दो तीन एक्जामपल देते हैं उससे आप समझ में आ जाएगा 120 गज़ा जो निकाना इसको आप ब्रेक कीजिए हलाकि एक दो कलास में आप सीख जाएगा परसान मत हुए इसको क्या लिख सकते हैं 90 प्लस नहीं लिख सकते हैं तो रूल अपने जगा है यह जीरो है यह नाइंटी में से कुछ भट राय अगड़ रहा मतलब चैंज होगा मतलब चैंज होगा मतलब से पहले यह तो बता दीजिए यह 120 है ना 120 सीकंट क्वाडरेंट में साइन पोजटीव होता है मतलब इसका भैलू कुछ भी होगा परसान नया चीज़े समझ में आएगा कैसे नहीं समझ में आएगा इसे सब चीज को हम लंबा लंबा लूल लिखा देंगे तो कितना बुड़ा लगे बुड़ा लगे गां थोड़ा कॉंसेप्ट्वल है बात को समझने का कोसिज किजिए नहीं तो आपको भूब में एक प पुरा समय लगेगा पूष चीज्द को समझ जाईये जुट-मूटका परिशान होने से से क्या सफैसाडğa है नहीं लिखेंगे जब भी बीच वाला को स्प्लिट करेंगे इसको क्या लिख सकते हैं यहां से कुछ एड़ सब्ट्रेक्ट यहां से कुछ एड़ सब्ट्रेक्ट बदल जाएगा अब एक बात ओर यहां यहां जाएगा सब्सक्राइब कितना हो जाएगा साइन फॉट्टिफाइब लिए आपको नहीं समझना रहा तो वीडियो को दो बार देखिए एक बार देखिए हमें कॉमेंड किजिए यह चप्टर यहीं पर शतम नहीं होगा आपको जब तक सीखा नहीं देखिए में तास्व भी जहां तक मतलब मिनिमम आप एक हजार तक मतलब निकाल सकते हैं कि यहां तो जब भी आप ब्रेक किजिए तो वहीं नाइंटी से ब्रेक किजिए और इसी तरह से बनाना है और क्या को रब्बा कोई तो बता किस को रोता है क्या कि जिदो गया कि अब अच्छा पाटे यहां तो कि लिए रहां सब एक दोवारी ग्रांपल देते हैं कि कोई नराज होके रह पाया है जो रह पाएंग यह देखिए तो कॉस्त कि कैसे करेंगे यह सब को एक और तरीका माइनस करके बनाने का लेकिन वही बात है आपका डाइजेशन बिल्कुल भी नहीं खराब करना चाहते हैं आपका डाइजेशन को हमें पूरा क्या लिए इसको क्या लिख सकते हैं कॉस्त और की उनलllow टि काहां पर ठरेगा यह तो यहां पर रहेगा एक सटी सब्स छब्स पर लागिंद्स सब्सक्राइब किया जाए तो उसमें कोई पर दाव आप यह पर्षानी है यह होगा कि रही December सब्सक्राइब कितना इसमें क्या होता था तैन व्ला पोजिटी पॉस्ट व्ला निगे तीव होगा सब्सक्राइब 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 लिखिए तो उची में स्प्रीट कीजिए जो हमको वहलू आता है कुछ घटाएंगे तो वह त ही रहेंगा यह थे लाए दो सब्सक्राइब आप कोई परिशानी नहीं होना चाहिए बिलकुल नहीं होना चाहिए एक लाष ओड लेंगे इसपे अब धिर सारा कुछ्चन करवाएंगे सारा क्वेश्चन करवाएंगे आपको बिल्कुल परिशान होने का ज़रूरत नहीं है इस वीडियो लक्ष्टर पर वहीं यहीं पर संपन करते हैं आज का क्लास आपको क्या सामसूस हुआ हमें भी बताईए अपने दोस्तों को भी बताईए इस चैनल को कि आप हमदार बक्षे आप जहिन बाइट टेक कियर गये नहीं हो भी तक तुद बाइट